Assalam o Alaikum Friends, welcome back to another video. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि फेसबुक इंटरस्टिशियल एड किस तरह हम अपनी Android एप्लीकेशन में ऐड करते हैं, उसकी इम्प्लीमेंटेशन को हम देखने वाले हैं। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उस, उसको सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको इस तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहा करें। सो चलें स्टार्ट करते हैं आज की हमारी वीडियो। अब आपने Android प्रोजेक्ट ओपन करना है जिसमें आप इंटरस्टिशियल ऐड को ऐड अप करना चाहते हैं। तो अब हमने अपनी पिछली वीडियो में देखा था कि किस तरह हम जो facebook audience network है उसे हम उसकी जो डिपेंडेंसी है उसको अपने प्रोजेक्ट में ऐड अप करते हैं। सो ये कहाँ से मिलती है, इसे किस तरह हम इनिशियलाइज़ करते हैं। आपने क्या करना है, गूगल पर सर्च करना है facebook ads Android, या ये लिख लें या लिख लें कि फेसबुक ऑडियंस या Android audience network S D K, ये आपके पास आएगा। अब ये वेबसाइट है जिसमें आपको तमाम डॉक्यूमेंटेशन दी गई है फेसबुक की तरफ से कि कैसे आपने इंक्लूड करना है। ये तमाम स्टेप्स आपने फॉलो करने हैं। रिसेंटली हम इसको देख भी चुके हैं अपनी पिछली वीडियो में। तो यहाँ पर आपको तमाम स्टेप दिए गए हैं। ये देखें, ये आपको डिपेंडेंसी दी गई है जो कि आपने अपने प्रोजेक्ट में ऐड अप करनी है। देन हम स्क्रॉल डाउन करेंगे तो हमने देखा था बैनर ऐड किस तरह ऐड अप होता है। आज हम देखेंगे इंटरस्टिशियल ऐड को। सो आपने इंटरस्टिशियल ऐड ऐड में आना है जब आप अपनी डिपेंडेंसी को अपने प्रोजेक्ट में ऐड अप कर लेंगे। देन आप क्या करें, यहाँ पर आ जाएं इस पोर्शन में इनिशियलाइज द ऑडियंस नेटवर्क। यहाँ से आपने क्या करना है, जो ऑडियंस नेटवर्क एड्स है उसको आपने इनिशियलाइज करना है यहाँ पर ऑन क्रिएट के मेथड में। जहाँ पर भी जिस क्लास में आप यूज़ करेंगे उसके ऑन क्रिएट मेथड में आपको इसको इनिशियलाइज कर दें। सेकंड स्टेप क्या है, हम क्या करेंगे, यहाँ से इसका जो ऑब्जेक्ट है इसकी क्लास का वो क्रिएट करेंगे इंटरस्टिशियल ऐड। अब हम इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पर इसको पेस्ट कर देते हैं। सो ये इंटरस्टिशियल ऐड हो गया और उसका ये आ गया ऑब्जेक्ट। देन हम देखते हैं कि यहाँ पर जो इंटरस्टिशियल ऐड है वो यहाँ पर इनिशियलाइज हुआ हुआ है, ठीक है। सो यहाँ पर हमें टेस्ट आईडी नहीं दी गई। मैं आपको बताता हूँ कि टेस्ट आईडी आपको कहाँ से मिलेगी। अब आप ये देख लें कि यहाँ पर ये कह रहा है कि योर प्लेसमेंट आईडी। अब ये यहाँ पर आपकी वो इंटरस्टिशियल आईडी आएगी जो आप अपने फेसबुक के मोनेटाइजेशन ऐड जब क्रिएट करेंगे तो आपको मिलेगी। यहाँ पर हम टेस्ट आईडी लगाते हैं। सो टेस्ट आईडी कहाँ से आती है वो मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन उससे पहले यहाँ पर हमें क्या है कि यहाँ पर टैग दिया गया है। आप इस टैग को अगर यूज़ करना चाहते हैं तो कर लें, वेल एंड गुड, कंपलसरी नहीं है ये। यहाँ पर ये जो इंटरस्टिशियल ऐड एक्टिविटी है इसको रिप्लेस कर दें अपनी एक्टिविटी के नेम के साथ।
उसके बाद आप अगेन चले जाएं डॉक्यूमेंटेशन में, तो इसका जो लिसनर है इंटरस्टिशियल ऐड का वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जो कि आप ज़रूरी इसको इम्प्लीमेंट करें, इसको लाजमी ज़रूर जो है वो यूज़ करें अपने कोड में। और इसके साथ साथ हम यहाँ से भी इसको कॉपी कर लेते हैं, ये तमाम इंस्ट्रक्शंस को कॉपी करके आप अपने ऑन क्रिएट मेथड में जब आपकी एक्टिविटी रन होगी तो ये आपको इंटरस्टिशियल ऐड जो है वो शो होगा। यहाँ पर देखें तो ये आपका जो इसका लिसनर है इंटरस्टिशियल ऐड का वो आ जाता है, लेकिन हम इसको देखें तो ये देखें ये इसकी क्लास क्लास है और ये इसका ऑब्जेक्ट आ गया लिसनर हमारे पास, और ये इनिशियलाइज होके जितने भी मेथड्स हैं वो आपके पास आ जाएंगे। जब ऑन एड लोडेड आएगा मेथड तो आपका इंटरस्टिशियल ऐड शो हो जाएगा, सही है। अब आपने करना क्या है कि आप ऊपर आ जाएं यहाँ पर, यहाँ पर आने के बाद आप ये जो योर रिप्लेसमेंट आईडी है, प्लेसमेंट आईडी, यहाँ पर आपकी जो ओरिजिनल आईडी होगी ऐड की वो आपने यहाँ पर पुट करनी है। लेकिन मेरे केस में मैं क्या करूँगा, यहाँ पर बॉटम पे आता हूँ और मैं बैनर ऐड को ओपन करता हूँ, ठीक है। मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअल में क्या करने वाला हूँ। देन हम यहाँ पे जाते हैं। अब बैनर ऐड को ओपन करें तो हमने अपनी कल की जो वीडियो थी उसमें ये देखा था कि ये हमारे पास है टेस्ट आईडी, ये जो आपको गिवन की गई है। आप इस टेस्ट आईडी को कॉपी करें, मेक श्योर कि ये जो आपकी आईडी है ये आप अपने ओरिजिनल जो ऐड लगाना चाहते हैं इंटरस्टिशियल आपके फेसबुक मोनेटाइजेशन जो पेज होगा वहाँ से जो जनरेट करेंगे ऐड वो यहाँ पर आपने इसको रिप्लेस करना है। देन आप क्या करेंगे, ये तो आपकी सारी इम्प्लीमेंटेशन हो गई है, ठीक है। अब अगर आप कुछ यहाँ पर इसकी और देखें इम्प्लीमेंटेशन तो ये ऑन डिस्ट्रॉय मेथड है, आप इसको कॉपी करें कि एक्टिविटी जब डिस्ट्रॉय होगी तो हमारा जो इंटरस्टिशियल ऐड है वो भी डिस्ट्रॉय होना चाहिए। ये यहाँ पर इसको कैंसिल करें इसको, ये मेरे ख्याल से हमने बैनर का यूज़ कर लिया, ये बैनर है, इस बैनर को आप यहाँ से रिमूव कर दें और यहाँ पर देखें अब ये कह रहा है कि आपने अगर 15 मिनट के बाद ऑटोमेटिकली ऐड को शो करवाना है अपनी एप्लीकेशन में तो आप ये वाला मेथड यूज़ करेंगे, आपको डॉक्यूमेंटेशन भी दी गई है। सो ये है हमारे पास ऑन डिस्ट्रॉय का मेथड जो कि हमारा इंटरस्टिशियल ऐड का है, तो हम इसको ही कॉपी करेंगे तो हमारी इम्प्लीमेंटेशन कंप्लीट होगी। अब हम रन करते हैं और देखते हैं कि किस तरह हमारा इंटरस्टिशियल ऐड हमें शो होता है। सो आप देख सकते हैं हमारी एप्लीकेशन यहाँ पर रन हो चुकी है, ठीक है। सो अब आप देखें यहाँ पर इंटरस्टिशियल ऐड, ये जो मैंने डमी टेक्स्ट व्यू रखा हुआ है इसकी कोई बात नहीं है। अब आप यहाँ पर देखें तो हमारा जो ऐड है इंटरस्टिशियल ऐड वो हमें यहाँ पर शो हो चुका है। जो आपने ये आपको पहले क्यों शो हुआ है कि आपने ऑन क्रिएट मेथड में ही आपने इसको लोड किया है। सो आपने लोड कहाँ पे किया है, यहाँ पर ये देखें interstitial ad dot load ad. अब ये लिसनर कॉल होगा, कॉल होने के बाद इस लिसनर को आप देखें तो इस यहाँ पर ऑन एड लोडेड में ये शो हो रहा है। सो ये था हमारे पास इंटरस्टिशियल एड जो कि हमें हमारी एप्लीकेशन में यहाँ पर देखें रन हो चुका है। सो आपने जस्ट करना यह है कि इस तमाम इम्प्लीमेंटेशन यही है, बस आपने इस ये जो आईडी है इसको आपने ओरिजिनल आईडी के साथ रिप्लेस करना है। सो ये था आज का हमारा ट्यूटोरियल जिसमें हमने देखा है कि किस तरह हम इंटरस्टिशियल एड को अपनी Android एप्लीकेशन में उसको एडअप करते हैं, उसको इम्प्लीमेंट करते हैं। होप सो आपको काफ़ी इन्फॉर्मेशन मिलेगी और आपको हेल्प मिलेगी कि आप इसको इजीली इम्प्लीमेंट कर लेंगे अपनी एप्लीकेशन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए ARSL Tech की तरफ से अल्लाह हाफिज़।